हेलो गाइस, तो मैं ले आया हूँ बॉडी बिल्डिंग की बहुत सारी नई अपडेट्स और वीडियो स्टार्ट करते हैं Hadi Choopan यानी कि हमारे करंट मिस्टर ओलंपिया के अपडेट के साथ, जो अब लेस देन 16 वीक्स दूर हैं अपने फर्स्ट टाइटल डिफेंस से। जी हाँ गाइस, सिर्फ 16 वीक्स से भी कम टाइम बचा है मिस्टर ओलंपिया में। देखते ही देखते टाइम कितनी जल्दी पास हो गया और इसका मतलब सिर्फ एक है कि अब बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट्स होती जाएंगी। सारे ही कंपेटिटर्स प्रेप स्टार्ट कर चुके हैं, बहुत इंटरेस्टिंग अपडेट्स आएंगी और सारी की सारी मैं कवर करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो आप लोग भी चैनल पर पूरी तरह एक्टिव रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को तो दबा ही दें ताकि टाइमली अपडेट्स आपको मिलती रहें। और इस बार गाइस इस मिस्टर ओलंपिया में जाते हुए लास्ट ईयर की ही तरह हार्डी ने कोई ज्यादा अपडेट शेयर नहीं करी है, ना ही यूट्यूब पर उनके पहले जैसे बहुत ज्यादा वर्कआउट वीडियोस आए हैं। काफी टाइम से Hadi Choopan और हैनी रैम्बोर्ड दोनों ने साथ में ट्रेन भी नहीं करा क्योंकि दोनों ही अलग अलग जगह पर हैं। बट हमने जितनी भी अपडेट्स देखी हैं हार्डी की इस बार, उनमें Hadi is training really heavy. इस वक्त की Hadi Choopan की फिजिक का तो कुछ नहीं कह सकते गाइस, बस ये है कि इवन इन क्लोथ्स हार्डी की फिजिक काफी हार्डर साइड पर लग रही है, मैच्योरिटी वाली फिजिक। बट ये तो पक्का है गाइस कि हार्डी के लिए टाइटल को रिटेन करना इस साल बहुत ही मुश्किल है। और हार्डी के लिए सैमसन या big ramy खतरा नहीं है, नो गाइस, बल्कि सबसे बड़े चैलेंजर तो वो हैं जो एक स्किन डिजीज के साथ और लेस देन 100% होते हुए भी बिल्कुल ही माइनर सी मार्जिन से हार्डी से जीतते जीतते रह गए। जी हाँ गाइस, मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ derek lunsford की, जो अभी रिसेंटली फ्लेक्स लुइस के साथ ट्रेन कर रहे थे। एंड मैन, अगर आप मुझसे प्रेडिक्शन पूछोगे तो Derek is being the champion इस साल। ये टाइटल गाइस डेरेक का है मेरे अकॉर्डिंग तो, क्योंकि डेरेक आप खुद ही देख लो इंसेन लग रहे हैं। आई मीन कैसे इतने मैसिव फ्रेम पर आप ऐसे डेडली, आप ऐसे एस्थेटिक दिख सकते हो। This front double biceps with added size in एक बेहतर कंडीशन, जस्ट इंसेन गाइस। कोई टच नहीं कर रहा है डेरेक को इस वक्त उनकी कंडीशनिंग, उनके शेप के हिसाब से। फिर चाहे आप फ्रंट रिलैक्स देख लो या फिर कोई और पोज, बैक पोजेस और भी ज्यादा डिटेल्ड हो गए हैं और डेडली हो गए हैं। रियल लैट स्प्रेड इस पोज में तो डेरेक जैसे विंग्स कोई नहीं ओपन कर पाएगा। एब्स एंड थाइज भी डेरेक का एक सॉलिड पोज लग रहा है विद क्रेजी बिगर क्वाड्स और 16 वीक्स आउट में guys, can you believe it, 16 weeks out में ये कंडीशन है, ये सेपरेशन है डेरेक की क्वाड्स की। सो अंदाजा लगा लो कि इन 16 वीक्स में तो डेरेक आग लगा देंगे, इस लेवल की सेपरेशन और फिजिक लेकर आएंगे। डेरेक का चेस्ट हैज ऑल्सो इंप्रूव्ड और डेरेक का जो पोज मैं फनी बोलता था ना, most muscular, look at that how much bigger and rounder Derek लग रहे हैं इसमें। इंसेन स्ट्रक्चर, इंसेन मसल्स और एक पूरा पूरा पोटेंशियल गाइस इस साल टाइटल को अपने नाम करने का। और boss Derek is really hungry. I mean आप इनके पॉडकास्ट एंड इंटरव्यू देखोगे तो आप रियलाइज करोगे कि इस पूरे पिछले साल डेरेक का हर एक स्टेप, हर एक मूव सिर्फ और सिर्फ इस टाइटल को जीतने के लिए, केपेबल बनने के लिए करा गया है। साथ ही अगर बात करें फ्लेक्स लुइस की तो मैन वो भी यहाँ पर एक फिजिक अपडेट हमें दे ही देते हैं एंड जस्ट इंसेन की रिटायरमेंट के बाद भी इस तरह की मसल बेलीज, इस तरह की खूबसूरत फिजिक, वो भी एक सॉलिड मसल मास के साथ फ्लेक्स ने रिटेन कर रखी है। He was looking sharp, solid और बहुत ही ज्यादा एस्थेटिक। और डेरेक के सामने गाइस यस फ्लेक्स साइज में तो कम थे बट स्मॉल कहीं से भी नहीं लगे, बल्कि काफी अच्छा स्टैंड कर रहे थे। सो फ्लेक्स की फिजिक बहुत इंप्रेसिव थी एंड सच में गाइस मजा आ गया एक नॉन कंपेटिटर को ऐसे जबरदस्त ह्यूज आर्म्स, ग्रेट चेस्ट और जबरदस्त फ्रेम के साथ देखते हुए। और अब बात कर लेते हैं big ramy की, जिन्होंने जब ये पिक पोस्ट करी तो एक तरह से सारे बॉडी बिल्डिंग फैंस हैरान हो गए एंड बहुत सारी अलग अलग तरह की बातें होने लग गई सोशल मीडिया पर कि क्या big ramy ने स्टेम सेल्स थेरेपी से इतनी अच्छी रिकवरी कर ली है कि वो पूरी तरह से पहले जैसे हो गए।
क्योंकि big ramy के आर्म्स गाइस बहुत ही मैसिव लग रहे थे इस अपडेट में। क्या big ramy एक स्ट्रॉन्ग कमबैक करने वाले हैं? बट थोड़ी देर में गाइस big ramy ने सब क्लियर कर दिया। big ramy ने इस पिक के कैप्शन को एडिट कर दिया और फिर लोगों को पता लगा कि बॉस ये तो 2020 की पिक है। सो क्वेश्चन अभी भी यही है गाइस कि कहाँ है big ramy, क्यों इस साल उनकी इतनी कम अपडेट्स हमें देखने को मिल रही हैं। एक तरह से पूरी तरह से डिसअपियर हो गए हैं big ramy इस वक्त। बट जिस तरह का क्रिटिसिज्म big ramy को मिला है गाइस, वो भी एक फॉर्मर मिस्टर ओलंपिया होते हुए, उससे इट इज रियली पॉसिबल कि big ramy सिर्फ अपना फोकस इस सोशल मीडिया से दूर अपनी इंप्रूवमेंट पर कर रहे हों, क्योंकि गाइस सबको चुप तो सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट्स दिखाकर ही करा जा सकता है। एंड अब बात करते हैं andrew jacked की, जो अभी है 4 वीक्स आउट टेक्सास प्रो से। एंड कितनी जल्दी जल्दी टाइम इज पासिंग मैन। अभी कुछ टाइम पहले ही मैं बोल रहा था कि टेक्सास प्रो 10 वीक्स बाद है और अब सिर्फ 4 वीक्स बचे हैं। बट एंड्रू यहाँ इस फिजिक अपडेट में क्या आपको इंप्रूव लग रहे हैं? वेल फ्रंट से तो Andrew yes is looking crazy good, but front poses में तो एंड्रू हमेशा ही ऐसे इंप्रेसिव रहे हैं। बट साइड शॉट्स में स्पेशली एंड्रू की थिकनेस अभी भी लैक करती हुई लग रही है। अगर आप देखोगे चेस्ट टू बैक थिकनेस, साथ ही बैक पोजिशन में गाइस यस यहाँ पर एंड्रू की बैक इंसेनली इंप्रूव्ड है पिछले साल के कंपैरेटिवली। बट पता है गाइस इशू क्या है? इशू ये है कि एंड्रू है 6 फीट से भी ऊपर और इसीलिए इतना ज्यादा फ्रेम को फिल आउट करने के बाद भी अभी और स्कोप है फ्रेम को फिल आउट करने का। देखिए बैक इंप्रूव्ड अनडिनाइबली, बट फिर भी गाइस वो विड्थ वो थिकनेस नहीं आ रही और सिर्फ और सिर्फ इस ग्रेट हाइट की वजह से। बट फिर भी guys Texas pro last year तो एंड्रू ने डोमिनेट ही करा था। सो लेट्स सी क्या एंड्रू उसे रिपीट करते हैं। वेल, उससे पहले ये देख लेते हैं 2 वीक्स आउट ये hunter labrada की अपडेट। एंड जैसा मैंने पहले भी कहा था गाइस ये हंटर का आई I mean mean, इस साल हंटर ने जो भी चेंजेस करे हैं वो सभी वर्क कर रहे हैं। इनकी डाइट चेंज थी, इनकी वर्कआउट रूटीन चेंज थी, साथ ही इन्होंने पोजिंग तक चेंज कर दी guys. Now look at him, look at the back, कितनी ज्यादा डेवलप, कितनी ज्यादा डिटेल्ड एंड इंप्रूव लग रही है। हंटर को काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म उनकी बैक के लिए मिलता था, but now this is a really really improved back. And look at this, Christmas tree तक बन रहा है हंटर की लोअर बैक पर, है ना इंप्रेसिव। और साथ ही ये lat spread just incredible guys, crazy width, कितना जबरदस्त वीटे पर हंटर बना रहे हैं। And I must say guys Texas pro में एक अच्छी बैटल देखने को मिलेगी एंड्रू और हंटर के बीच में। एंड हंटर काफी इंप्रूव्ड है और on paper Hunter placed higher in Mister Olympia than Andrew Jacked. So ये चीजें हंटर की तरफ से बोलती हैं। प्लस वी ऑल नो कि एंड्रू का ग्लूट्स और हैमस्ट्रिंग्स की कंडीशनिंग इवन आर्नोल्ड क्लासिक में भी उस लेवल की नहीं आई थी, प्लस थिकनेस की कमी साइड शॉट्स में। तो I don't know guys, I don't know, दोनों के लिए ही बहुत सारी चीजें बोली जा सकती हैं। बस ये तो मैं कहूंगा कि हंटर अगर एंड्रू को बीट कर देते हैं टेक्सास में तो एक क्रेजी मोमेंटम उन्हें मिल जाएगा मिस्टर ओलंपिया में जाते हुए। एंड बहुत टाइम से गाइस लोग वेट कर रहे हैं horsemd के प्रो डेब्यू का, बट अब horsemd ने ये पिक पोस्ट करी है जहां रफाइल ब्रैंडो जो खुद भी पहचान में नहीं आ रहे इतने ज्यादा मैसिव हो गए हैं। एनीवेज रफाइल ब्रैंडो horsemd की पिक्स क्लिक कर रहे हैं। एंड मैन horsemd जो इनिशियली क्लासिकली प्रिपेयर कर रहे थे वो अब इतने ज्यादा मैसिव हो गए हैं, it's a really gigantic frame and एक बहुत ही अच्छा शेप इनका लग रहा है। साथ में horsemd ने ये कैप्शन में भी बोला कि X weeks to the championship. अब एक्स वीक्स इसका मतलब क्या है गाइस? वेल इसका मतलब ये भी हो सकता है कि 10 weeks to the championship. And अभी अगर horsemd को देखें तो कम से कम ये 8 से 10 वीक आउट ही फिजिक होगी, उससे ज्यादा भी हो सकती है बट कम कम तो नहीं हो सकती। सो चैंपियनशिप नाम से यूरोपियन प्रो चैंपियनशिप का भी आइडिया होता है जो अभी आई थिंक 10 वीक्स बाद ही है। तो क्या horsemd यूरोपियन प्रो में कम्पीट करने वाले हैं? वेल अगर ऐसा है गाइस तो मैन यूरोपियन प्रो का लाइनअप बहुत ज्यादा स्टैक्ड होता जा रहा है, क्योंकि गुडविटो भी वहीं से अपना प्रो डेब्यू कर रहे हैं। फिर रीगन ग्राइम्स का रिटर्न एक साल के बाद, और I think Nathan D आशा भी यूरोपियन प्रो से ही रिटर्न कर रहे हैं। सो चार बड़े नाम तो ऑलरेडी शो से जुड़ गए हैं। Now let's see guys कि क्या horsemd ओपन के स्टेज पर कंपेटिटिव हो पाते हैं, स्पेशली रीगन, गुडविटो और नेथन डी आशा जैसे नामों के सामने। एंड गाइस एक बहुत ही सैडनिंग सी बात है कि Behrouz Tabani को इस तरह से लोगों से हेल्प मांगनी पड़ रही है। इस कैप्शन में बहरूज के कोच माइलोस भी is asking for help in getting visa for Behrouz, और बहरूज भी बोल रहे हैं कि लॉर्ड हेल्प मी। तो लास्ट ईयर भी क्वालिफाई करने के बाद, पूरी प्रेप करने के बाद बहरूज को वीजा नहीं मिला और उनके सारे एफर्ट्स खराब हो गए। And same is happening this year. Behrouz को इस साल भी अभी से ही दिक्कतें आ रही हैं वीजा के प्रोसेस में, और इसीलिए वो चाह रहे हैं कि जो भी उनकी मदद कर सकता है, फिर चाहे वो आईबीबी से कोई हो या कोई और भी सम पावर, वो उनकी प्रेप को, उनके एफर्ट्स को खराब ना जाने दे, क्योंकि बहरूज जिस तरह का साइज, जिस तरह की मसल मास कैरी करते हैं, और जब भी ये क्वालिफाई करने के लिए कम्पीट करने उतरे हैं गाइस, वहां हमने एक इंसेन कंडीशनिंग और पीक का combination with great muscle mass देखा है। So to let this all go to waste, इतना एफर्ट्स खराब होना, स्पेशली जब आप एक टॉप के कंटेंडर बनने का पूरा पोटेंशियल रखते हो। So let's all just pray and hope Behrouz की ये मेहनत इस साल खराब ना हो। नेक्स्ट अपडेट है गाइस william bonac की, जो ऑलमोस्ट फोर वीक्स से सारे सप्लीमेंट, सारी ट्रेनिंग और सारी पीडी से दूर थे, बिकॉज वो अपना हेयर ट्रांसप्लांट का ट्रीटमेंट करवाने गए थे। और ये अपडेट है उनकी फोर वीक्स के बाद की, और William is now back into the gym. But कमाल की बात यह है गाइस कि पूरी तरह से फोर वीक्स ऑफ रहने के बाद भी, ट्रेनिंग ना करने के बाद भी, और इवन इस बीच ये मैक्सिमम थ्री मील्स ले रहे थे, उसके बाद भी गाइस विलियम चाहे लीना लग रहे हो, no doubt in that, but William की मसल बैलीज अभी भी वैसी ही थिक साइड पर हैं and they are looking really fuller side पर। विलियम ने यह भी बताया गाइस कि इस पीरियड में उनकी फिजिक को एक, एक अच्छा रेस्ट मिल गया है और अभी वो थोड़ा लाइटली ही ट्रेन करेंगे और धीरे धीरे इस इंटेंसिटी को इंक्रीज करेंगे। और परेशान होने की कोई बात नहीं है गाइस, क्योंकि विलियम का अभी कोई प्लान नहीं है रिटायर होने का, बल्कि विलियम हमें नेक्स्ट दिखेंगे दो हज़ार चौबीस के आर्नोल्ड क्लासिक में कम्पीट करते हुए।
एंड आई होप गाइस ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन बेल को दबा दो, Instagram पर फॉलो कर लो। Thank you, bye bye.